Myself Manisha Vairagi, welcome to MLT education point. आज से हम स्टार्ट करने जा रहे हैं histopathology. ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले हम इसमें पढ़ेंगे Introduction of histopathology. ठीक है, तो histopathology जो है वो MLT, BMLT, DMLT और MMLT का एक सब्जेक्ट है। ठीक है, तो सबसे पहले histopathology बताने से पहले मैं आपको हिस्टोलॉजी के बारे में बता देती हूँ कि हिस्टोलॉजी जो है वो होता क्या है, हम इसमें किसकी स्टडी करते हैं। ठीक है, तो इसमें हिस्टो का मीनिंग होता है फ्रेंड्स टिश्यू। ठीक है, क्या होता है हिस्टो का मीनिंग? टिश्यू। और लॉजी का मीनिंग आपको पता ही होगा कि इसका मीनिंग होता है स्टडी। ठीक है, तो यानी कि साइंस की ऐसी ब्रांच जिसमें हम टिश्यू की स्टडी करते हैं क्या कहलाती है? हिस्टोलॉजी कहलाती है। यहाँ लिखा है microscopic examination of normal tissue and detail knowledge of structure of tissue. यानी कि हम किसमें हिस्टोलॉजी में किसकी स्टडी करते हैं? नॉर्मल टिश्यू की। ठीक है, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन उसकी करते हैं। Then detail knowledge of structure of tissue, यानी कि जो टिश्यू का स्ट्रक्चर है उसके बारे में उसके डिटेल नॉलेज की जानकारी जो है हमें हिस्टोलॉजी में मिलती है या फिर हिस्टोलॉजी में हम इसकी स्टडी करते हैं। तो ये तो हो गई नॉर्मल टिश्यू के बारे में, जिसमें नॉर्मल टिश्यू की स्टडी करते हैं हिस्टोलॉजी कहलाती है। और histopathology, अब हिस्टो का मीनिंग मैंने अभी बताया फ्रेंड्स कि टिश्यू होता है, और यहाँ पे पैथो का मीनिंग होता है डिसीज। क्या होता है फ्रेंड्स? पैथो का मीनिंग होता है डिसीज और लॉजी का मीनिंग मैंने अभी बताया कि स्टडी, यानी कि पैथोलॉजी की ऐसी ब्रांच जिसमें हम डिसीज्ड टिश्यू की स्टडी करते हैं histopathology कहलाती है। यहाँ ध्यान देते हैं ब्रांच ऑफ पैथोलॉजी, यानी कि ये ब्रांच है किसकी? पैथोलॉजी की, which deals with the study of diseased tissue, है ना, यानी कि which deals with the study of disease tissue, यानी कि इसमें किसकी स्टडी करते हैं? डिसीज टिश्यू की। थोड़ा सा डिफरेंस है हिस्टोलॉजी और histopathology में, क्योंकि इसमें हम नॉर्मल टिश्यू की स्टडी करते हैं और इसमें हम डिसीज्ड टिश्यू की या फिर एटिपिकल टिश्यू की स्टडी करते हैं। ओके फ्रेंड्स, एग्जाम्पल हम इसमें देखते हैं, tumour of tissue is study after processing staining for diagnosis of tissue, यानी कि टिश्यू, अब टिश्यू क्या होता है सबसे पहले ये बता देते हैं कि टिश्यू क्या होता है। तो सेल क्या होती है ये आपने सुना ही होगा। Cell is a basic functional and structural unit of life. ठीक है, हमारे जीवन में सेल का बहुत महत्वपूर्ण रोल है, जो कि इसमें रेस्पिरेशन, मेटाबॉलिज्म, रिप्रोडक्शन सारी प्रोसेस होती है। ठीक है, तो सेल क्या होती है? सेल जो है वो हमारे लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, basic structural and functional unit जिसे कहा गया है। तो वही सेल मिलकर क्या बनाती है? टिश्यू का फॉर्मेशन करती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो सेल जो मिलकर क्या बनाती है? टिश्यू। टिश्यू क्या होता है? ग्रुप ऑफ सेल। ठीक है, टिश्यू क्या होता है फ्रेंड्स? Group of cell. और टिश्यू मिलकर क्या बनाते हैं? ऑर्गन। क्या बनाते हैं फ्रेंड्स? ऑर्गन। और ऑर्गन मिलकर क्या बनाते हैं? सिस्टम। और सिस्टम मिलके क्या बनती है? हमारी ह्यूमन बॉडी। ठीक है, तो हमारी ह्यूमन बॉडी किससे मिलकर बनी हुई होती है? सेल से, किससे, सॉरी सिस्टम से। तो सेल मिलकर क्या बनते हैं? टिश्यू। टिश्यू मिलकर क्या बनाएंगे? ऑर्गन, ठीक है, जैसे लीवर, स्टमक, ये सब किससे मिलकर बने हुए हैं? टिश्यू से। और ऑर्गन मिलकर पूरा एक सिस्टम बनाते हैं, जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, सर्कुलेटरी सिस्टम हो गया, रिप्रोडक्टिव सिस्टम हो गया, और ये सारे सिस्टम मिलकर एक क्या बनाते हैं? ह्यूमन बॉडी का फॉर्मेशन करते हैं, निर्माण करते हैं, ठीक है। तो ये हो गया, यानी कि अब यहाँ बात करते हैं कि डिसीज जो ट्यूमर होता है, यानी कि जो जब कैंसर आपको हो जाता है तो उसका एग्जामिन करते हैं हम after processing and staining for diagnosis of disease, यानी कि आपको कौन सी डिसीज हुई है उसको डायग्नोसिस करने के लिए हम क्या करते हैं, टिश्यू की प्रोसेसिंग करते हैं, then उसकी Staining करते हैं, उसके बाद माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन इसका होता है और उसमें हमको पता चलता है कि कौन से डिसीज आपको है, ठीक है। तो ये प्रोसेसिंग जो होती है then अपन आगे जब पढ़ते जाएंगे इसमें पढ़ेंगे, ठीक है। ये प्रोसेसिंग जो है डिटेल में, जैसे फिक्सेशन, Decalcification पूरी प्रोसेस होती है, तो वो हम उसको डिटेल में पढ़ेंगे। ये भी histopathology के अंदर ही आएगा। अब बात करते हैं इंपॉर्टेंस क्या है histopathology का। तो मेन रोल क्या होता है इसका, is the diagnosis of malignancy of tissue, है ना, और diagnosis and prevent recurrence of disease, diagnosis inflammation, infection and storage disorders. First बात करते हैं मेन रोल क्या होता है इसका, डायग्नोस मैलिग्नेंसी ऑफ टिश्यू, ठीक है, यानी कि it is also known as cancer, इसे कैंसर भी कह सकते हैं, यानी कि टिश्यू से जब हमें कैंसर हो जाता है, क्यों ट्यूमर होता है, कोई मैलिग्नेंसी हो जाती है, तो उसको डायग्नोसिस करने के लिए इसका मेन रोल जो होता है वो होता है, जिसकी स्टडी हम किसमें करते हैं, histopathology में। नेक्स्ट है diagnosis and prevent recurrence of disease, यानी कि हम डायग्नोसिस एंड प्रिवेंट करते हैं किससे, कोई डिसीज़ हमें हो जाती है तो हम उसका माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन और प्रोसेसिंग करते हैं, तो उससे हमें पता चलता है कि कौन से डिसीज़ है, उसके बाद डॉक्टर उसका ट्रीटमेंट देता है, तो वापस से ये क्या हो, ये डिसीज़ जो है वो रिकरेंस नहीं हो, आपको दोबारा नहीं हो, तो इसलिए हम क्या करते हैं, डायग्नोसिस इसका करते हैं टिश्यू का, ठीक है, डिसीज्ड टिश्यू का। एंड डायग्नोसिस इन्फ्लामेशन, मैंने अभी बताया कि इन्फ्लामेशन भी हो सकता है, कोई इन्फेक्शन आपको हो, कोई स्टोरेज डिसऑर्डर्स हो, तो उन सब की स्टडी जो है वो डिसीज टिश्यू के द्वारा हम histopathology में करते हैं, ठीक है। अब स्पेसिमेन कैसे लेते हैं और किस प्रकार का स्पेसिमेन होता है, सबसे पहले बात करते हैं human tissue come from surgery and autopsy room. तो ह्यूमन जो टिश्यू जो लिया जाता है, डिसीज टिश्यू है, तो वो कहाँ से लिया जाएगा, या तो किसी सर्जरी रूम से या फिर किसी Autopsy रूम से। अगर हम किसी सर्जरी रूम से कोई टिश्यू लेते हैं तो उसे क्या कहेंगे, Biopsy. और Autopsy भी अभी बताएंगे, कोई जो डेड बॉडी जो होती है उससे अगर हम कोई टिश्यू निकालते हैं तो उसे Autopsy कहा जाता है। अभी देखेंगे फ्रॉम सर्जरी, अगर सर्जरी से हम लेते हैं तो वो Biopsy कहलाती है क्योंकि वो लिविंग बॉडी से ली जा रही है, ठीक है। तो ये Biopsy जो होती है, सॉरी टिश्यू जो होता है वो दो टाइप्स का होता है। फर्स्ट होता है एक्सीजनल Biopsy या फिर इंसिजनल Biopsy. एक्सीजनल Biopsy क्या होता है friends, whole of tumour and lesion are removed. ठीक है, यानी कि जो ह्यूमन बॉडी है उसमें से अगर आपको कोई डिसीज हुआ है तो आप क्या करोगे, उसका पूरा पार्ट वो निकाल लोगे। तो वो क्या बोल रहा है, whole of tumour and lesion, जहां पे आपको वो ट्यूमर हुआ है, जो लीजन जहां पे घाव आपको है, तो वो पूरा पार्ट वहां से रिमूव कर रहा है। ठीक है, वहां से पूरे पार्ट को रिमूव करने के बाद हम सेंड कर देंगे लेबोरेटरी में फॉर डायग्नोसिस एंड एग्जामिनेशन के लिए। ठीक है, उसकी प्रोसेसिंग के लिए, उसके एग्जामिनेशन के लिए पूरा जो होता है हमारा ट्यूमर या लीजन वो निकाल लिया जाता है, उसे क्या कहते हैं, एक्सीजनल Biopsy. इसी के अपोजिट है इंसिजनल Biopsy. नाम से समझ में आ रहा है, a small piece of lesion और tumour are removed and send in the laboratory for diagnosis and examination of tissue. ठीक है, यानी कि हम क्या करते हैं, इसमें आपको ये घाव हुआ है तो यहाँ से हम क्या करेंगे, एक स्मॉल पीस इसका उठाएंगे। ठीक है, ना कि पूरा ट्यूमर या फिर लीजन वहाँ से लेंगे। मेरे को मान लो ये मेरा हाथ है, यहाँ पे मुझे कोई ट्यूमर हुआ है तो हमने क्या किया, पूरा ट्यूमर को निकाल लिया, तो वो क्या कहलाएगी, एक्सीजनल Biopsy. और यहाँ से मैंने केवल स्मॉल पीस उसका निकाला है तो वो क्या कहलाएगी, इंसिजनल Biopsy. ठीक है, तो स्मॉल पीस या फिर लीजन और ट्यूमर are removed. उसके बाद क्या करेंगे, हम सेंड कर देंगे लेबोरेटरी में, किसके लिए, diagnosis and examination of tissue के लिए। तो उसमें डिफरेंट डिफरेंट प्रकार की प्रोसेसिंग होती है लेबोरेटरी में, फिर Staining होती है, फिर माउंटिंग होती है, फिर उसकी जो है वो माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन उसकी की जाती है, जिससे हमें पता चलता है कि उसको कौन सी डिसीज्ड है। ठीक है फ्रेंड, आगे बात करते हैं Autopsy. अभी मैंने बताया कि एक तो होती है Biopsy और एक होती है Autopsy. तो autopsy removed from large tissue, removed large tissue from dead body. एक तो हमने Biopsy ली थी कि सेल लिविंग बॉडी से ले रहे हैं क्योंकि सर्जिकल रूम से ली है, और Autopsy रूम से हम क्या लेंगे, Autopsy लेंगे, यानी कि डेड बॉडी से जो हम टिश्यू रिमूव करेंगे उसे क्या कहेंगे, Autopsy. ठीक है फ्रेंड्स, अब हम बात करते हैं रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या होती है टेक्नीशियन की जब सैंपल जो है वो सर्जरी रूम से लेबोरेटरी में या पैथोलॉजी में आता है। सबसे पहले क्या होता है कि स्पेसिमेन प्रिजर्वेशन, यानी कि स्पेसिमेन प्रिजर्वेशन में हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के Fixative यूज़ करते हैं, बट मोस्ट कॉमन Fixative जो होता है वो फॉर्मेलिन होता है। तो जो हमने टिश्यू लिया है सर्जरी रूम से वो प्रॉपर Fixative उसका होना चाहिए, तो वो होता है 10% फॉर्मेलिन जो है हम यूज़ करते हैं कॉमनली फॉर्मेलिन। वैसे तो डिफरेंट टाइप्स की टिश्यू के लिए डिफरेंट टाइप्स के Fixative यूज़ किए जाते हैं, लेकिन जो कॉमन है बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है, point of view exam, main exam और कंपटीशन एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है कि मेन कॉमन Fixative कौन सा है, तो फॉर्मेलिन। ठीक है, तो प्रॉपर प्रिजर्वेशन उसका होना चाहिए। और किससे करेंगे हम, Fixative के द्वारा, जो कि क्या करता है, जो हमने हमारा टिश्यू है उसको किससे बचाता है, ऑटोलाइसिस से और प्यूट्रिफिकेशन से। ऑटोलाइसिस और प्यूट्रिफिकेशन के बारे में भी हम डिटेल में डिस्कस करेंगे जब Fixative के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट है हमारा लेबलिंग एंड आइडेंटिफिकेशन, ठीक है। जो हमारा सैंपल आया है तो जिस कंटेनर में आएगा तो उस पर प्रॉपर पेशेंट का नाम, उसकी एज, कौन से टाइप का टिश्यू है, तो वो प्रॉपर लेबलिंग उसके ऊपर होनी चाहिए। आइडेंटिफिकेशन हमें पता होना चाहिए कि ये कौन से पेशेंट का है, वही बात है, ठीक है। बाकी है preparation of specimen for microscopy, ठीक है। माइक्रोस्कोपी तक जब हम माइक्रोस्कोपी करते हैं, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन टिश्यू का करते हैं, तो उससे पहले की जो सारी प्रोसेस होती है, जैसे फिक्सेशन हो गया, Decalcification हो गया, कटिंग हो गई, सेक्शन कटिंग, Staining जो भी है, ठीक है। तो उससे पहले की जो हम कर रहे हैं वो पूरी प्रिपरेशन जो है वो सिस्टमेटिक होनी चाहिए, बिना टिश्यू के डैमेज हुए, ठीक है। बाकी है लास्ट है रिकॉर्ड कीपिंग। सारी प्रोसेसिंग होने के बाद, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन होने के बाद जब हमें पता आइडेंटिफाई हो जाता है कि इसको इस प्रकार की डिसीज़ है, तो उसके बाद भी हमें उस टिश्यू को क्या करना है, लॉन्ग टाइम तक रख सकें, उसे रिकॉर्ड उसका मेंटेन करके रखना है, ठीक है, ताकि दोबारा जब भी वो पेशेंट आए तो हम उसे बता सकें कि इसे ये डिसीज़ थी और इसी की वजह से उसको ये ट्यूमर हुआ था, इन्फ्लामेशन जो भी है, ठीक है। तो इसीलिए क्या है कि रिकॉर्ड उसका मेंटेन करके रखना है, लॉन्ग टाइम तक हम उसे रख सकें। उसके बाद है सेक्शन। तो जब हम क्या करते हैं उसको निकाल लेते हैं फॉर्मेलिन से, जब सर्जरी रूम से आता है, उसके बाद अगर वो लार्ज टिश्यू होता है तो हमें उसे क्या करना है, थिन सेक्शन में काटना पड़ता है। एक तो प्रॉपर Fixative के लिए, ठीक है, ताकि उसका फिक्सेशन जो है वो भी प्रॉपर हो सके, प्लस आगे की जो प्रोसेसिंग होती है उसके लिए भी थिन सेक्शन की ज़रूरत होती है। तो क्या करना है, हमें उस टिश्यू जो है उसकी कटिंग करनी होती है और कितना कट करना है, लगभग 3 to 5 mm thick जो है हमें उसे कट करना रहता है, जिसके लिए हम यूज़ करते हैं किसका, Microtome का। थिन सेक्शन कट करने के लिए हम Microtome क्या यूज़ करते हैं, Microtome क्या है, एक स्पेशल इंस्ट्रूमेंट है for cutting very thin section. एक स्पेशल इंस्ट्रूमेंट है जो कि मैकेनिकल होता है, मैकेनिकल प्रोसेस उसकी होती है, जो क्या करता है, कटिंग करता है किसी भी टिश्यू का, थिन सेक्शन उसकी कटिंग होती है। Microtome भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का होते हैं, जब हम tissue processing पूरी पढ़ेंगे, ठीक है। तो अभी histopathology चल रही है तो इसमें सारी ये प्रोसेस आएंगे, आगे आगे हम इसके बारे में डिस्कस करते जाएंगे। पूरी प्रोसेसिंग क्या होती है वो भी मैं आपको बताऊंगी। तो Microtome जो है वो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स का होते हैं, जो अलग अलग प्रकार के टिश्यू को कट करते हैं, कोई थिन करता है, कोई थिक करता है, ठीक है। तो लेकिन नॉर्मली जो है हमें 3 से 5 mm जो है वो सेक्शन की ज़रूरत होती है टिश्यू की।
अब हम बात करते हैं फॉलोइंग पॉइंट नीड, यानी कि टेक्नीशियन को कौन कौन से पॉइंट जो है वो ध्यान में रखने चाहिए। फर्स्ट तो है after receiving specimen have request from that list of patient information and history, यानी कि रिसीव करने के बाद सर्जरी रूम से या Autopsy रूम से तो हमें क्या एक रिक्वेस्ट फॉर्म हमारे पास होता है टेक्नीशियन के पास, तो हमें उसमें पूरा इंफॉर्मेशन, पूरी हिस्ट्री जो है वो पेशेंट की लिखनी है ताकि हम रिकॉर्ड मेंटेन करके रख सकें उसका नाम, एज, सेक्स वगैरह सब जो है वो उसमें लिखना है, कौन से टाइप का टिश्यू है, कौन से टाइम पे आया है, तो ये सब हमें मेंटेन करके चलना है। तो एक पूरी जो है वो डायरी बनी हुई होती है या फिर एक रजिस्टर होता है, उसमें एक लिस्ट होती है, उसमें पूरा इन्फॉर्मेशन और हिस्ट्री पेशेंट की होनी चाहिए हमारे पास। नेक्स्ट है check the specimen is proper fixative. मैंने अभी बताया कि हमें सबसे पहले क्या चेक करना है कि उस स्पेसिमेन में प्रॉपर Fixative है या नहीं। अगर नहीं है तो हमें सबसे पहले उसमें Fixative मिलाना है, क्योंकि अगर Fixative नहीं होगा तो वो टिश्यू जो है वो ख़राब हो जाएगा, ऑटोलाइसिस और प्यूट्रिफिकेशन के चांसेस जो है उसमें बढ़ जाते हैं। ठीक है, तो check the specimen is proper fixative, अगर नहीं है तो आपको सबसे पहले उसमें Fixative ऐड करना है, which should be 50 to 20 time of specimen, यानी कि जो हमारा स्पेसिमेन, जो हमारा टिश्यू है उससे कम से कम 15 से 20 गुना हमारा Fixative उसमें होना चाहिए। ठीक है, अगर Fixative की स्पेसिमेन की क्वांटिटी जितनी भी हो, ठीक है, उससे कितना 50 से 20 गुना ज़्यादा हमें Fixative लेना है। नेक्स्ट है make entry in register and give specimen a pathology number called as accession number, यानी कि हमें रजिस्टर में जब हम एंट्री करते हैं तो जो नंबर रजिस्टर में हम देते हैं उस पेशेंट को, तो वही नंबर, वो स्पेशल नंबर होते हैं जो हमें देना है, किस पे, स्पेसिमेन में देना है। स्पेसिमेन कंटेनर जो भी हम यूज़ कर रहे हैं, कैसेट यूज़ कर रहे हैं, तो उस पर लिखना है। ठीक है, और उन नंबर को क्या कहते हैं, जो पैथोलॉजी नंबर होते हैं उनको एक्सेशन नंबर उनको कहा जाता है। और ये नंबर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं ताकि क्या है कि जब हम tissue processing करते हैं तो उसमें बहुत सारी कैसेट एक साथ रखते हैं, बहुत सारे पेशेंट की होती है, अब एक एक कैसेट लग के हम एक एक पेशेंट की तो कर नहीं सकते, तो उस पर एक स्पेशल नंबर दिए जाते हैं, एक्सेशन नंबर, ताकि हम उसको क्या करें, आइडेंटिफाई कर सके, उसको देख सके कि हाँ ये प्रॉपर इसी पेशेंट का है और उसमें मिस्टेक होने के चांसेस जो है वो कम होते हैं। और वो नंबर जो है जहाँ से हम प्रोसेस स्टार्ट कर रहे हैं वहाँ से जब ये प्रोसेस एंडिंग होती है वहाँ तक वो नंबर उस पर लगे होने चाहिए, बीच में निकल नहीं जाए। अगर निकल जाएगा तो वो क्या होगा, मिक्सिंग हो जाएगी और हम कंफ्यूज हो जाएंगे। ठीक है, <clears throat> if the specimen is large then cut in thin. मैंने अभी बताया कि Microtome का यूज़ करते हैं हम स्पेसिमेन को थिन कटिंग के लिए या थिन सेक्शन कटिंग के लिए। तो हमें क्या करना है, यदि स्पेसिमेन लार्ज है तो सबसे पहले हम उसकी थिन कटिंग करेंगे ताकि उसका Fixative प्रॉपर हो सके और उसकी प्रोसेसिंग जो है वो प्रॉपर हो सके। एक पॉइंट और था जो मैं आपको बता देती हूँ कि एक वर्ड आता है हिस्टोकेमिस्ट्री, वो भी histopathology के अंदर ही आता है, क्योंकि इसमें क्या करते हैं हम डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के Staining यूज़ करते हैं। तो वो Staining क्या करते हैं कि जो टिश्यू का केमिकल नेचर जो होता है उसकी स्टडी हम हिस्टोकेमिस्ट्री में करते हैं। तो वो हिस्टोकेमिकल मेथड या हिस्टोलॉजी के में, histopathology में जो हमारी Staining मेथड होती है उनके द्वारा होती है। ठीक है, तो फ्रेंड्स क्या बताते, हिस्टोकेमिस्ट्री, यहाँ लिख लेती हूँ हिस्टोकेमिस्ट्री। ठीक है, इसमें हम किसकी स्टडी करते हैं, nature of chemical nature of, sorry, chemical nature of tissue की स्टडी हम जिसमें करते हैं, किसके द्वारा करते हैं, by different types of histochemical ये जो होती है Staining जो होती है हमारी, उनके द्वारा हम क्या करते हैं, chemical nature of tissue, tissue का जो केमिकल नेचर होता है उसकी स्टडी हम हिस्टोकेमिस्ट्री में करते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, अब ये जो प्रोसेसिंग होती है मैं उसका एक एक नाम बता देती हूँ आपको। हाँ, तो अब मैं बता देती हूँ आपको tissue processing. tissue processing में क्या क्या होता है। जब हम टिश्यू को क्या कर लेते हैं, टेक ऑफ कर लेते हैं, किससे, किसी भी सर्जरी से, सर्जरी रूम से या फिर Autopsy रूम से, तो tissue processing को जो है वो क्या कहा गया है, heart of any tissue section. Tissue processing को क्या कहा गया है, heart of any tissue section. जो भी सेक्शन होता है उसको इसका हार्ट कहा जाता है। क्यों? क्योंकि क्या होता है कि जब हम टिश्यू को क्या ले लेते हैं, सर्जरी से, सर्जरी रूम से, Autopsy रूम से लेने के बाद पूरी जो प्रोसेस होती है वहाँ से हम लास्ट में जाके क्या करते हैं, माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन जब हो जाता है तो वहाँ हमें आइडेंटिफाई हो जाता है कि इसको कौन सी डिसीज़ है। ठीक है, तो इस पूरी पूरी प्रोसेस के द्वारा हो रहा है, इसीलिए इसको टिश्यू सेक्शन का हार्ट कहा गया है। तो सबसे पहले इस tissue processing में हम क्या करते हैं, फिक्सेशन। क्या करते हैं फ्रेंड्स, फिक्सेशन। उसके बाद हम इसमें करते हैं Decalcification. Decalcification के बाद इसमें जो प्रोसेस आती है वो आती है क्लियरिंग की। क्लियरिंग के बाद आता है इनफिल्ट्रेशन, और इनफिल्ट्रेशन के बाद आता है एम्बेडिंग, एम्बेडिंग के बाद आता है सेक्शन कटिंग, और सेक्शन कटिंग के बाद आता है Staining, और Staining के बाद आता है माउंटिंग, और माउंटिंग के बाद आता है लास्ट माइक्रोस्कोपिक एग्जामिनेशन।
ठीक है, then हमें आइडेंटिफाई हो जाता है कि उसको कौन सी डिसीज़ है। तो ये सारी प्रोसेस जो है वो tissue processing में होती है, जिसके बारे में हम एक एक करके आगे डिटेल में पढ़ते जाएंगे। ठीक है, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे Fixative के बारे में, तो Decalcification, क्लियरिंग, एम्बेडिंग, Staining, इन सब के बारे में एक एक करके डिटेल में पढ़ते जाएंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है point of view main exam and competition exam. इनमें से हर एक में से कम से कम एक क्वेश्चन तो आपका बनता ही है। Fixative में से भी बनता है, Decalcification, क्लियरिंग, इन्फिल्ट्रेशन सारी इंपॉर्टेंट है, इसमें से हम एक भी चीज़ जो है वो मिस नहीं कर सकते। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हो गया हमारा introduction of histopathology के बारे में। मिलते हैं अगले लेक्चर में।